हे गाइस, स्वागत है आप सभी का हमारी यूट्यूब चैनल में। तो आज की वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा कि आप कुछ इस टाइप्स की PHOTO EDITING कैसे कर सकते हो। तो यहाँ पर Dipak Joshi का जो फोटो था उसमें हमने Dipak Joshi को रिमूव कर लिया और उसकी जगह पर हमने किसी और ही मॉडल को ऐड कर लिया है। तो यहाँ पर आप अपनी फ़ोटो को भी ऐड कर सकते हो और बढ़िया सी PHOTO EDITING कर सकते हो। तो आगे क्या को प्रोसेस करना है तो वो मैं आपको दिखा देता हूँ पिक्सार्ट में। तो चलते हैं, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आपको क्या करना है, पिक्सार्ट को ओपन कर लेना। ओपन करने के बाद इस वाले बैकग्राउंड को ले लेना और फिर यहाँ पर टूल्स पर क्लिक करना है और यहाँ पर रिसाइज पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको कुछ भी टाइप कर लेना है। तो मैं 9000 कर लेता हूँ, फिर डन करता हूँ और रिसाइज पर क्लिक करता हूँ। यहाँ पर अट्ठाईस सौ छियानवे, तो आपको कुछ यही टाइप करना है। तो अट्ठाईस सौ छियानवे यहाँ से करने के बाद इसको आपको रिसाइज कर लेना है, क्योंकि इससे आपकी फ़ोटो फटेगी नहीं और आपकी फ़ोटो एकदम एचडी रहेगी। तो फिर आपको क्या करना है, यहाँ पर नीचे आना है, यहाँ पर ऐड फोटो पर क्लिक करना है। ऐड फोटो पर क्लिक करने के बाद आपको पहले आपके मॉडल को लेना है और फिर गर्ल्स की पीएनजी को लेना है और यहाँ से ऐड कर लेना है। ऐड करने के बाद बॉयज़ को इधर लाना है, गर्ल्स को उधर लेना है और आपको कुछ अपने हिसाब से कुछ मतलब इस साइज़ से आपको बड़ा कर लेना है और फिर गर्ल्स को लेना है, सॉरी इसको कुछ इस साइज़ से बड़ा करना है, गर्ल्स को लेना है और इसको भी कुछ इस साइज़ से बड़ा कर लेना है और आपको यहाँ पर ऐड कर देना है। मतलब कि आपकी जो गर्दन गला है इसके नीचे जो थोड़ा सा ये पार्ट है इसके नीचे ही आपको ऐड करना है। ऐसे ऐड करने के बाद जो हैंड है वो गर्दन पर आ रहा है तो आपको इसको ऐसे रिमूव कर लेना है, मतलब कि इरेज कर लेना है। तो ऐसे इरेज कर लेता हूँ। फिर क्या करना है, आपको यहाँ से डन कर लेना है। डन करने के बाद आपको यहाँ से भी डन करना है। डन करने के बाद आपको वापस टूल्स पर क्लिक करना है, क्रॉप पर क्लिक करना है और अब आपके हिसाब से आपको क्रॉप कर लेना है, जैसा आपको अपलोड करना है वैसा क्रॉप कर लेना है। फिर आपको क्या करना है, यहाँ से डन करना है और यहाँ पर नीचे आ जाना है और यहाँ पर ऐड फोटो पर क्लिक करना है। ऐड फोटो पर क्लिक करने के बाद आपको ये लाइट वाली पीएनजी और शेडो वाली पीएनजी दोनों को ऐड कर लेना है। ऐड करने के बाद लाइट वाली पीएनजी पर क्लिक करना है, क्रॉप पर क्लिक करना है और इसको इस साइज से क्रॉप कर लेना है और डन करना है। और यहाँ पर नीचे ब्लेंड पर क्लिक करना है और इसको आपको स्क्रीन कर देना है और आपको ऐसे बड़ा करके ऐड कर देना है ताकि जो हमारी मॉडल के ऊपर जो लाइट आ रही है हेयर पर वो इसके साथ मैच कर जाए। और फिर आपको शेडो वाले पर क्लिक करना है, इसको क्रॉप पर क्लिक करना है और ऐसे करने के बाद आपको इसको भी कुछ इससे क्रॉप कर लेना है और डन करना है और इसको ऐसे सेट कर लेना है और यहाँ पर नीचे ऐसे ऐड करना है और यहाँ पर ब्लेंड पर क्लिक करना है, इसको मल्टीप्लाई पर कर देना है और यहाँ पर इरेज पर क्लिक करना है और जो यहाँ पर जो लाइन बनी हुई है इस वाली लाइन को आपको इरेज कर लेना है और जो आपके हैंड पर जो आ रही है इसको भी आपको इरेज कर लेना है। तो मैं इस लाइन को इरेज कर लेता हूँ, हैंड से भी इरेज कर लेता हूँ। फिर आपको क्या करना है, यहाँ से डन करना है, इसको भी आपको क्या करना है, यहाँ से डन कर लेना। डन करने के बाद आप चाहो तो अपना लोगो भी सेट कर सकते हो। और फिर आपको यहाँ पर टूल्स पर क्लिक करना है, वापस रिसाइज पर क्लिक करना है और यहाँ पर आप फिर से कुछ भी टाइप कर लेना है, छब्बीस छिहत्तर। तो आपको फिर ये एंटर करना है छब्बीस छिहत्तर। तो इसको ऐड करने के बाद वापस रिसाइज करना है, छब्बीस छिहत्तर आ रहा है मतलब कि एट माइनस करना है। तो मैं साठ साठ नहीं फिफ्टी कर लेता हूँ और फिर डन करता हूँ और रिसाइज कर लेता हूँ, क्योंकि इसमें थोड़ा सा टाइम लगता है, लेकिन आपकी फ़ोटो बिल्कुल भी नहीं फटेगी, जैसी रहेगी वैसी ही रहेगी और एचडी रहेगी। तो ऐसे करने के बाद आपको नीचे आना है, यहाँ पर ड्रॉ वाले पर क्लिक करना है और ड्रॉ करने के बाद यहाँ पर थ्री डॉट पर क्लिक करना है और यहाँ पर सेव इमेज करके आप इस फोटो को सेव कर लेना है। और अब इस फोटो को लेकर चलना है हमें लाइटरूम के अंदर। तो हम इसमें लाइटरूम में थोड़ा सा जो शर्ट है इनको गर्ल्स के साथ मैच करेंगे और बैकग्राउंड के साथ भी मैच करेंगे, तभी हमारी फ़ोटो रियलिस्टिक लगेगी। तो चलते हैं लाइटरूम के अंदर। तो लाइटरूम में आने के बाद यहाँ पर एक प्लस वाले आइकन है, इस पर क्लिक करना है और इस पर क्लिक करने के बाद आपको पिक्सार्ट से जो आपने एडिट की थी उस वाली फ़ोटो को ले लेना है। तो ये वाली फ़ोटो है, तो इसको मैं यहाँ से ऐड कर लेता हूँ। ऐड करने के बाद इस वाली फ़ोटो को आपको क्लिक करना है। तो फिर क्या करना है, आपको यहाँ पर आना है, यहाँ पर लाइट्स पर क्लिक करना है और ब्लैक को बढ़ा देना है, वाइट्स को भी बढ़ाना है, सैंडोज को बढ़ा देना है और हाईलाइट्स को कम कर लेना है, थोड़ा सा हाईलाइट को थोड़ा सा कम। और फिर आपको क्या करना है, यहाँ पर कलर्स वाले में आना है और मिक्स पर क्लिक करना है और जो रेड कलर है इसको थोड़ा सा बढ़ा देना है और इसकी जो ह्यू है इसको भी नहीं नहीं इसको कम करना है और सेचुरेशन को बढ़ा देना है। और फिर ऑरेंज वाले कलर में आना है, लेमिनेशन को बढ़ा देना है, थोड़ा सा और बढ़ा देना है और फिर सेचुरेशन को कम कर लेना है। और फिर इस वाले कलर में आना है और इसकी सेचुरेशन को कम, व्यू को बढ़ाना है और लेमिनेशन को भी बढ़ा देना है। और फिर ऑरेंज सॉरी ग्रीन कलर में आना है और इसकी सेचुरेशन को आपको माइनस करना है, इस वाले कलर में आना है, इसकी सेचुरेशन को बढ़ाना है और इसकी सेचुरेशन को भी आपको बढ़ा देना है। और फिर इस वाले कलर में आना है, इसकी सेचुरेशन को भी बढ़ा देना है। फिर आपको यहाँ से डन करना है, इस वाले इफेक्ट में आना है और इसके टेक्सचर को सिक्स के आसपास कर लेना है। सिक्स करने के बाद क्लैरिटी को फोर कर लेना है और विग्नेट को ट्वेंटी कर लेना है।
ट्वेंटी करने के बाद फिर आपको क्या करना है, यहाँ पर देख सकते हो हमारी फ़ोटो कुछ इस टाइप्स की थी, इस टाइप्स की हो चुकी है। तो फिर आपको क्या करना है, यहाँ पर शेयर पर क्लिक करना है और सेव टू डिवाइस पर करने आपको गैलरी में कर लेना है। तो इस वाली फ़ोटो को लेकर चलना है हमें ऑटोडेस्क के अंदर। तो उसमें हम स्मूथ भी कर लेंगे फेस को और हेयर को भी सही कर लेंगे। तो चलते हैं ऑटोडेस्क के अंदर। तो ऑटोडेस्क में आने के बाद आपको यहाँ पर थर्ड वाले पर क्लिक करना है। थर्ड वाले क्लिक करने के बाद आपको ये वाला ब्रश आपको सिलेक्ट कर लेना है और यहाँ पर सेटिंग्स पर क्लिक करना है और सेटिंग्स को आपको इन दोनों को रखना है फोर। इन दोनों को फोर रखने के बाद इस साइज़ को आपको अपने हिसाब से रख लेना है और फिर आपको क्या करना है, यहाँ से आपके फेस पर ड्रॉ कर लेना है, मतलब कि फेस को स्मूथ कर लेना है। तो मैं फटाफट से कर देता हूँ। तो अब हम करेंगे हेयर को एडिटिंग। तो इसके लिए आपको वापस इसी पर क्लिक करना है और इन दोनों को आपको ट्वेंटी कर लेना है, ट्वेंटी के आसपास कर लेना है। और फिर आपको इसकी साइज़ को करना है टेन, मतलब टेन ट्वेल्व इसके आसपास करना है। तो मैं ये कर लिया और फिर आपको क्या करना है, यहाँ पर आना है और आपके हेयर को ऐसे करके आपको सेट कर लेना है। तो मैं फटाफट से कर लेता हूँ। तो मैंने हेयर को भी सेट कर लिया है। तो फिर आपको क्या करना है, इस यहाँ पर क्लिक करना है और शेयर पर क्लिक करना है और सेव टू डिवाइस में करके इस फोटो को आपको सेव कर लेना है। तो वीडियो कैसी लगी, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दो और अगर चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि मैं ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोज़ यहाँ पर अपलोड करता रहता हूँ। सो let's guys, मिलते हैं किसी ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय।